यह देखे यह देखे थैंक्यो पर सब्मिटिंग डिजीटल लाइप सब्मिट करना पेंशनर के जीवन का एक एहम हिस्ता होता है अगर वहां सही समय पर सही डिपार्टमेंट के लिए सही तरीके से लाइप सब्मिट नहीं कर पाता है तो उसकी पेंशन रुक जाती है और साथियों पेंशनर को लाइप सर्टिपिकेट देने के लिए यह तो बैंकों में जाना पड़ता है कॉमन सर्विस सेंटर में जाना पड़ता है साइबर कैफे में जाना पड़ता है वहां पर भीड़ भाड की वज़े से उनको काफी समय भी लग जाता है और CSC और साइबर कैफे में तो उनसे कुछ चार्ज भी किया जाता है और साथियों कई से पेंशनर ऐसे रहते हैं रिमोट एरिया में रहते हैं लाइब सर्टिनकर देना है सही समय पर और सही तरीके से देना है और वीडियो के दोरान मैं पूरा लाइब डैमो दिखाऊंगा लाइब सर्टेफ ढटो इस का परिमान देना ऐ है और पर्त्यक्स उसका परमान भी दूँँगा कि जो आपने डिपार्टमेंट के लिए जिस भी डिपार्टमेंट के लिए आप जो है लाइब सर्टिपिकेट सब्मिट करते हो तो उसकी स्टेटस भी मैं दिखाऊंगा कि कैसे अपडेट होती है तो सातियों जो भुजूर्ग हैं CAC Center, Cyber Cafe या बैंकों में नहीं जा सकते हैं घर में बैठ कर जो है बिना कोई पैसा पे किये एक भी रूपया बिना पे किये घर में बैठ कर लाइब सर्टिपिकेट सब्मिट कर सकते हैं उनकी मदद जो है उनके बेटे नाती पोते भी कर सकते ह है और जो डिजिटल से अवेरनेस जिनका अच्छा है वो खुदी जो है मोबाइल की थूरू अपना लाइब सर्टिपिकेट सब्मिट कर सकते हैं तो सातियों इस्टेप बतातों आपको किस परकार से अपना लाइब सर्टिपिकेट देना है मोबाइल पर इस्टेप में आधार फेस्स ल दी सबसे पहले अपने इसको प्ले इस्टोर से डाउणलोड कर लेना है पहले स्टेप में आपने डाउंडूड करते हैं आपका पहला step खतम अब बताताँ मैं second step आपका अब second step में क्या करना आपने google chrome में जाना है और स्रस्च में डालना आपने जीवन प्रमान ठीक है इसे आप ok कर दीजेंगे अब जीवन प्रमान में आप देखोगे सबसे उपर जो आ रहा है ये वाला जीवन प्रमान इसको आपने क्लिक करना है आपने क्लिक कर दिया इस परकार का आएगा इसमें ठीक है आपने स्क्रॉल डाउन करना है इसको जैसे नीचे आएगे तेखे इसमें कई मुबाइल होना चाहिए 5.0 एंड तो आपने जो है इसको अगर मुबाइल में करते हैं तो इसकी यह वाली सर्थ जरूर देख लेना ठीक है इसे आप क्लिक कर लें डाउनलोड एप्लिकेशन ठीक है आपको कुछ नहीं देखना है आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं जो इंस्ट्रक्शन से हैं सभी पढ़ सकते हो लेकिन आपने जो है अल्टिमेटली यही करना है कि आप आओगे और यहां पर अपना इमेल आइड लिकोगे और यहां प पर OTP डालना है जो आपको इमेल आइड पर आया होगा तो आप अपने इमेल आइड में जाएंगे यह देखे इस परकार की OTP आ चुका है आप इससे देखेंगे तो 153 003 मुझे आया है तो मैं इसमें डाल देता हूँ आप भी जो है इसी परकार से कर सकते हैं जिसे सब्मि सब्सक्राइब के लिए अलग है यहां पर कन्प्यूज नहीं होना है आपको डाउनलोड जीवन परमान वर्जन 3.5 एंड्रोड फेस एप को करना है क्योंकि आपके आपके बाइमेट्रिक डिवाइड नहीं है तो आपको जो है कि आपने इसे क्लिक कर देना अब जैसे क्लि आपको भी वह नहीं होता है ठीक है यह देखे इसको जो है लिंक आ चुका है आपने इसे क्लिक करना है अब यह देखे इस परकार का यहां पर से जो है यह लिंक आ रहा है डारेक्ट ऊपर वाला क्योंकि नीचे वले में जाओगे तो अल्रडी फर्ट स्टेप में उसको कर चुके हैं ठीक है तो आपने क्या करना है जीवन प्रमान इस्टॉलर करोगे अब जैसे भी आता है इसके बाद आपने इस्टॉल कर देना है इसको आप इस्टॉल करोगे देख रहे होंगा आप इसको ओपन भी कर सकता हो ड़न दन हो गया है ठीक है यह देखे हैं पर जीवन प्रमान की एप यह आपकी इंस्टॉल हो चुकी है आपने कभी भी लाइप सेटिपिट देना है यह रेइस्टेशन करना पड़ेगा आपको पहले तो इसे खोलना है आपको यह आप खोलोगे देखें जीवन प्रमान फेस सब्सक्राइब कर देना है ठीक है और भी यह अलाव मांगेगा फोटो अगरा तो उसको अलाव कर देना आप बाद में आपका यह आ जाएगा अब आपको जो है सबसे पहले इसमें अपना रजिस्टेशन करना पड़ेगा यहां पर आपको सबसे पहले जो है अपना अधार नमबर डालना है मोबाइल डालना है अपनी इमेल डालना है और इसे सब्मिट करना है ठीक है अब देखे मैंने यहां पर पुरी डिटेल भर दी है अब आपने जो है इसको क्या करना है पुरी डिटेल भरके सब्मिट कर देना है जैसे आप सब्मिट करेंगे तो आपके तो आधार में आपका नाम रहेगा वह आपने आपर टाइप कर देना है ठीक है अभी यहाँ पर देख रहे हूंगे आप यहाँ पर आ रहा है अधार आधार है यह इसे क्या करना है यह तो आप यह तिक मार दे आपने स्कैन करना है अपने स्कैन करोगे तो यहाँ तो स्कैन फेस यस कीजिए ठीक है यस अब यह देखे कुछ परमिशन मांगता है पिक्चर वगरा फोटो लेने की तो आप वाइल यूजिंग आप कर सकते हैं इसको अब देखे यह दिखा रहा है गाइड गाइड लाइन्स दिए दिखाने का मक्सद यह है ठीक है और कैमरे को देखे यह डारेक्शन दे रहा है कि फ्रंट से बिल्कुल स्टेट रखना है कैमरा इस परकार से नहीं रखना कैमरा तिर्चा आडा तिर्चा कैमरा नहीं रखना है यह भी दिया है इसके बारे में ठीक है तो इनको भी फॉलो क करना होता है इसमें तो आपने क्या करना है इसको I am aware of this कर देना है ओके ठीक है और इसे proceed कर देना है detecting face अब यह देखिए capture field देखिए अभी improve lightning दिखा रहा है तो कुछ ने कुछ दिक्कत है इसलिए जो मैंने बोला था वो चीज करनी है को दुबारा से करना आपने scan करो इतनी बार भी करोगे आप करते रहना ठीक है जब तक इसको सही exposure नहीं मिलेगा यह successful नहीं दिखाएगा और camera की तरफ देखना देखिए आँकों को जपकाना भी है आँके पुल खोल के जपका लो कि यह देखिए क्लाइंट रजिस्टेशन सक्सेस्पूल जब आँके जपकाई मैंने तो आपने भी ऐसा करना है आँके अगरा जपका लेना ठीक है क्योंकि आखों की पुतली होती उनको भी capture करता ही ठीक है अब यहां पर ले गया अब आपने अपना एंटर करना है देखि सारी अगई है अपना लिखना है अपना लिखना तरह आपना लिकडिए स्टु जप ज्यादा बेतर है ताそれではök अरे जेकिना आपने क्या करना के संक्ट करना है आपए ऑनग्र आयगा आपको को मेंड़ में अब देखें सेंक्शनिंग अथोरिटी डिसबर्शिंग अथोरिटी एजनसी पीपीओ नंबर अकाउंट नंबर रिम्प्लॉइड यास और नो ठीक है अब मैं आपको यह बताता हूं देखें कुछ लोगों के अभी जिन्होंने पुराने दिये नहीं है तो उनके जो है । कीद्धित नहीं हैं कित देखें के तीन उप्सन दिखाई दे रहे हुए कि यह बीस्किलिए के यहां alinaiic कe आए haros तो इसके लिए और चाहिके इसके बाद जो डिस्पार्स एजेंसिंश तो यहां पर इसके बाद आपका आपने भू से तो यहां पर अपना अकाउंट नमबर डाल देना आपने रिंप्लोइड है तो यह करना पड़ेगा और इसका चर्टिपिकेट भी डालना पड़ता है रिमेरी जाते हैं तो यहां पर अदर्वाइज नो में ही रखें ठीक है इसके बाद आपने इसको आप दे रहे हैं अब आपने इनको जो है इस साथ से क्लिक कर देना जो आप जो पर दे रहे हैं कि दोनों को क्लिक किया और आपने कर दिया सर्मिट नंबर पीप्यों रिमेनिंग फो डिल्सी जनरेशन इसे आप क्या करेंगे अगर आपके और भी पीप्यों हैं उन पे एक साथ देना चाहते तो आपने यस करना है एड़ करना पड़ेगा आपको जैसे कि डो पेंशनर हो दिखाए नहीं है एक ही डिपार्टमेंट से आ रहा है तो आपको क्या करना पड़ेगा नो करना ठीक है इन चीजों का ध्यान रगना साथ यह कोई बताएगा नहीं चीजों को आपने इसे नो कर दिया रोगे वाँ पर दूसरा पीप नंबर भी दिखाएगा एड़ करना प अब आपने क्या करते ना इसकेन करना ठीक है यह जो आपको नीचे दिखाए दे रहाएगा आपने सकेन करना जो आप इस तो यह कर दीजिए आप में अब यह कर यह देखे है आखों को क्यामरा मोशन पूर लाइटिंग थोड़ा आप लाइट में आ जाई है आखों को भुखाएं है कैमरे की तरफ देखे मोबाइल की तरफ देखें किये यह लेकर थैंक्यू přशब्रियूंटिंग डिजिटल लाइब सट्टिविकेट पर्मायन आइडी आपके आ यहां से हो चुकी है अब इस पर्स में अपडेट हो जाएगी तो इसमें आप देखी रहे होंगे लोग इन करने के बाद नेक्स्ट आइडेंटिफिकेशन टूबी डन ओन और विफोर 31 में यहां पर 2023 यह अपडेट हो चुका है और यह दाहीनी तरफ भी देख रहे होंगे आप देखे मैंने पहले भी दिया था हाला कि मैंने दुबारा इसके लिए दिया है आप दुबारा भी दे सकते हैं अगर अपडेट हो चुका तो आप जो है अराम से इस चीज़ को कर सकते हैं घर में बैठकर नहीं तो मदद ले सक तो इस परकार से आप भी जो है डीजिटल दिजी तो सात्यों आपको वीडियो अच्छा लगता यूद इसे सेर ज़रूर करना ताकि सबी का फाइदा हो सके और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना सात्यों ताकि आपको इसी परकार के महत्पूर नोटिफिकेशन मिलते रहें धन्यवाद जयहिन बंदे मात्रम